कैसे आप सब आसा करते हीं ,स लोगें को इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से सेर करेंगे और वीडियो को सुरू से एंड्ट तक देखें तब से पहले हमारे किसन भायों तक पहुंचे किसन भायों प्यूस गोईल के तरफ से एक बहुती बड़ा बयान जारी किया गया है कि आप जो है प्याज का भाव इतना रहेगा कपसे जो है किसन भायों प्याज के निरियात चालू होने वाले हैं आप लोगों को वीडियो के एंड में बताऊंगा कि प्याज के निर्याद जो है बहुती जल्द केंदर सरकार चालू करने वाली है किसनमायों बहुती बड़ी अपडेट निकल के आ रहे हैं प्याज के निर्याद को लेकर आप हमारे प्याज के किसान होंगे माला-माल किसनमयों प्याज के निर्यात जब से केंदर सरकार ने बंद किये हैं तब से जो है मंडियों में प्याज के भाव आए दिन गिरते ही जा रहे हैं किसनमयों इस समय अगर मंडियों में प्याज के भाव की बात करें किसनमयों तो बहुत ही डाउन हो चुके हैं भाव तमाम मंड्यों में इस समय प्याज के भाव किंटेल के हसाब से 12-13 सर ःूपय पर्तिकुew Chiointel के हैं किसनमयों है। कोई मंडियों में किसंबाइग लगब पंदरہ से लेकर दोजार रुपए पर्धिकों इयुनिटेल के हिसाब से इस समय मंडियों में प्याच के भाव है किसंबाइगों प्यूस गोयल के तरब से केंदर सरकार को जो है अरजी लगाई गई है उन्होंने अपील की है केंदर सरकार से कि आप प्याज के निर्यात को जो है दुबारा से जल्दी से जल्दी चालू कर दें तक कि हमारे किसान भाईयों को प्याज के भाव कुछ ठीक ठाक देखने को मिल सकें परहाल किसनमयों अभी तक जो है केंदर सरकार की तरफ से कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं की गई है प्याज के निर्यात को लेकर की कब से जो है प्याज के निर्यात किसनमयों चालू होंगे उसी दिन से जो है हमारे किसान भाई प्याज के जो भी किसान है वो माला माल क्योंकि उनको इस समय प्याच के भाव उतने नहीं मिल पा रहे हैं जितने उन्हें प्याच के भाव मिलने चाहिए किसन तो कोई भी प्याच के निर्यात को लेकर अप्डेट निकलके आएगे किसन वायों मैं आप लोगों को इस चैनल के मादियम से तुरंत अभगत करवाऊं को धन्यवाद